यह चलो देखो बात करेंगे हम लोग एग्रीकल्चर डीज की मोस्ट इंपोर्टेंट जो डेज है जिनको सेलिवरेट हम करते हैं उनकी उपर हम चर्चा करेंगे साल भर में पूरे 365 दिन हैं हर दिन कुछ ना कुछ celebrate किया जाता है लेकिन एग्री कल्चर डेस कौन-कौन से celebrate कि जाते हैं जो एग्री कल्चर से रिलेटर हैं उनकी उपर अपन चर्चा करेंगे क्योंकि वहां से direct questions पूछ लिए जाते हैं तो वह देख लेते हैं पर important agriculture days कौन-कौन से हैं महीने टू महीने कवर करेंगे पहले जन्वरी फिर फर्बरी फिर मार्च अप्रेल माई जून कौन-कौन से दिन किस-किस महीने में आते हैं उनको बना सकते हो आपकी मर्जी आप चाहो तो लिखो मतले को याद करो नहीं करो कोई मतलब नहीं है लेकिन फिर भी लिख लो खाली छोड़ने से अच्छा ही है फस्ट जैनवरी एक जनवरी को एक तो हम नई साल बनाते हैं हर साल ठीक है इसके लावा वर्ल्ड ट्रेड और्गनाइजेशन डबलू टी ओडेवी हम लोग बना लेते हैं ठीक है आज दूसरा है कि छड़ते हैं ह помощ को सब्सक्रेंट को सब्सक्राइब सब्सक्राइब बना लिए तौट advoc अब सब्सक्राइब आता है एक्षण में भी पूछ लेते हैं और वैसे जो दूसरे अग्जाम में भी पूछ लेते हैं कौन सा भी नेशनल साइंस डे कि यह इंपोर्टेंट है मार्च मार्च में आपको सबसे ज्यादा दिन देखने को मिल जाएंगे सेलिब्रेट करने के लिए इसमें आपको ज्यादा चीजें याद रखने पड़ेंगे जैसे एक तीन मार्च का याद रखना है आट मार्च का याद रखना है ग्यारा मार्च क सब से पहले हम बात करें आप पर तीन मार्च को क्या सेलिब्रेट किया जाता है वह लेक्षब यह कब है वही तीन मार्च को है तीन के बाद फिर आजाओ सीदे आठ मार्च आठ मार्च को है इंटरनेशनल वोमेंस डे आठ मार्च कि आठ मार्च को है इंटरनेशनल वोमेंस डे इंटरनेशनल क्या कर रहे हैं कि इंटरनेशनल वोमेंस डे ठीक है वोमेंस की उपनापन तीन चार दिन पढ़ने वाले हैं पूरे साल वर में वोमेंस को ले करके international moments day हो गया एक ruler moments day आएगा एक agriculture moments day भी आएगा तो कुल मिलाकर गाई तीन है पूरे साल भर में वह आपको पढ़ने है उसमें से एक तो यह international moments day जो आठ मार्च को है इसके बाद फिर आजाओ अपना 11 mo is कुझ का बिशूना प्रसी को ब इसको भी आद रखो इतना ज्यादा तो ठीक है लिकल लिख लो इसको भी यह का पंद्रा मार्च जाओ फिर देर सोचार मार्च थे इसको भी रख लेना याद आ जाता है k 750 न द eerste को water resource day द्यारा के बाद फिराजो पंद्रा मार्च 15 मार्च को है इसमें वर्ल्ड कंज्यूमर डे वर्ल्ड कंज्यूमर डे कब 15 उसके बाद फिराज अपना 21 मार्च ये बड़ा है इस पर लगा दो IMP 21 marks 21 marksDay्स को forest Day बनाया जाता है world forest the one forest day कब बनाते हैं भाइस को 21 March को उसके बाद फिर आजवाप का 22-course nice promise 22 मार्च को आपनाते हैं water day IMP लगा जने इस पर world water तर कि ये भी मोला इंप्टेंट है बल्ड वाटर और ये डिख़ो याद यात मिटीयू स्मार्च को ऐसे इस मार्च सबोस्तों लो бол mentors करते हैं से व्रट मिटीरह लोड़ी के डाइम धिवां कि वर्ल्ड मिकष तो रोल लोजीकल बैसे मिटियोरोलोजी कड जो बढ़ है वो एकदम सही माना जाता है ठीक है अब आज अप्रेल अप्रेल में क्या वह एक तो 22 अप्रेल याद रखो और 24 अप्रेल याद रखो दो दिन आद रखने आपको सबसे पहले हम बात करें 22 अप्रेल की 22 काफी इंपोर्टेंट है इस इसमें तो बैसी पूरी दुनिया की तो वर्ल्ड लिखने की जड़त क्या है फिर भी लिखते हैं तो लिखो वह अपन भी वर्ल्ड अर्थ डेव फर उसके बाद आजाओ अपना एक 24 24 अप्रेल भी लिख लो इसमें पंचायति राज है वो इस दिन से शुरूरू आता यह वीटो कॉल किसका रहाएं अप्रेल हो गया अप्रेल के बाद फिर अपना आता है क्या जून TIM में है में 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 कुछ नहीं है छोड़ दो में जून में चलते हैं जून में आपको दो दिन लिखने एक झून को यादखना है और पांच जून का याधर एंक words कौन लगता है यह मनिट रुकोगी जरह हPS छोड़े हम बात कर रहे हैं कि जूल में आपको दो itर यादे रखने एक तो एक जूली आत रखो और 5 जूली ईयाथ रखो तो दोना ही बड़े इमपरॉटेंट यह लगा दो सबसे पहले तो आईए हैं बिल्टलों लोगोग WOW तो अब मिल्क डे 뉴스 बनाए जाते हैं वर्ड लेवल पर और एक नैशनल लेवल पर डॉनों पर बच्छे कंफ्यूज होते ह। अब दोनों सभी कोश्यन बनते हैं एक जून को जो हम बनाते हैं वह हमारा है वौल्ड मिल्क डेख को सह है और एक नैशनल इस निलक देखेंगा आएगा थी ठीक ये तो गया एक जून उसके बाद हम बात करें पांच जून वाला भी बड़ा इंप्वर्टेंट है इस दिन मनाते हैं एपना जूलाई जूलाई मैं बार जूलाई में आपके दो याथ तीन है याद रखो एक तो 11 जुलाई को याद रखो अच्छा है यह भी population डे हैं आपका बढ़ा योगदान है हम सब का इसमें बहुत बढ़ा योगदान है वर्ल्ड पॉपूलेशन डे वर्ल्ड पॉपूलेशन डे यह 11 जुलाई को है उसके बाद 12 जुलाई को आजा जो 12 जुलाई को है नावाड डिवस नावाड नावाड डे हैं और एक 16 जुलाई सोला जुलाई को तो हमें अग्रिकल्चर वाले सभी जानते हैं आई-सी ए-आर का फाउंडेशन डे है इस दिन आई-सी आर की स्थापना हुई थी इस दिन ठीक है तो यह आई-सी आर का फाउंडेशन डे है अरे हां क्या दिक्कत है भी रूख तो जुलाई हो गया जुलाई के बाद आब आजाओ सेप्टेमबर कि कॉल के वड़े जीवी खेल है जब फ्री बैटे होते हैं तब बहुत कम कॉल आएंगे सबसे ज़्यादा कॉल आते हैं जब मैं खाना-खाने बैठता हूं ड्राइव करता हूं यह बातरूम में घुसा होता हूं इतने कॉल आते हैं पता नहीं कैसे इन्फोर्मिशन नोटिफिकेशन पहुंसता है सारे इस काम में कर रहा है जल्दी से फोन लगाना शुरू कर देते हैं चलो बात करते हैं सेप्टेमबर की सेप्टेमबर दो दिन याद रखो एक सेकिंड सेप्टेमबर और दूसरा सोला सेप्टेमबर बहुत इंपॉर्ट ह सबसे पहले नोट‍प ड रही को को कोड़े सबसे पहले सोल सेप्टेमबर जीब अड़ा इंपॉर्टन यह सर्फ एगरीकल्चर के लिए बाकि की जीतों नॉन एग्रीकल्चर के एक्जामन में उसमें भी बहुत आता है ओज़ून परत देखिया अपने आपने आपको अप एले ट्रेस से हमको प्रोटेक्शन मिलता सब जानते हैं तो वर्ल्ड ओजॉन डे 16 सितंबर को सेप्टेंबर के बाद आता है अपना कौन सा अक्टोबर अब आजाओ अक्टोबर में ऑक्टो अक्टोबर में भी है कुछ पर इन चार दिसमें या को्ति इस धिन इस दिन बनता है वर्ल्ड कॉफी डे alley वर्ल्ड कॉफी एक और बनाया जाता है इस दिन वर्ल्ड बैजीटेरियन अब यह एक तरह से देखा जाए तो इंडरेक्ट ली हमारे अग्री कल्चर से तो रिलेटेड है क्योंकि जतने ज्यादा बैजीटेरियन लोग बढ़ेंगे अग्री कल्चर का प्रडक्शन उतना ज् अधिर हैं लोग उतना जयदा खास इंपोर्टन नहीं लेकिन फिर थी याद रखो एनीमल बेलफेयर डे वर्लड एनीमल बैलफेयर डे 4 अक्टवर को वर्लल रेख्ञत को सानीमल चोटीज बेलफर अगली स्लैड में चलते हैं चार अक्टवर बूमेंज इंटरणेशनल गैं इंटरणेशनल डझे फ़ॉर दी रूलर वुमेंज जो ग्रामीड महिलाए हैं उनकी इंटर्नेशनल लेवल पर बनाय जाता है अक्टोबर ओगया अक्टोबर के जाओ November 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 में क्या-क्या याद रखना है एक ही दिन है November में बस वो याद रखना आपको अच्छा October में चाहो न तो एक और लिख सकते हो 16 October है फूल्ड फूड डे का है लिख लो चाहो तो आपकी मर्जी है वर्ड फूड डे वर्ड अटा दे इसको लिखी लो इसको अच्छे से वर्ड फूड डे यह सोल अक्टोबर अब चलते हैं अपने नवंबर और नवंबर में केबल एक ही दिन याद रखना है जो मैं आपको पहली बता चुका हूं वह है मिल्क डे मिल्क डे कौन सवाल आपका एक तो मिल्क डे हम पहले देख चोके हैं विर्ड मिल्क डे अभी जो मैं बात करने वाला हूं व क्वेशNew BC का है 26 नवंप्र को है इस दिन बनाए जाता है ihnen government को ही national merely 2 और ये क्यों में बत करें आ यापर डिसंबर के नाम सुना है फादर ओफ वाइट रिवोलिशन इंधिया उनका जनम दिन था उनीं के जनम दिन के उपलक्ष में मनाया जाता है नेशनल मिलगड़े 26 नवमबर उसके बाद हम बात करें आपर दिसंबर कि देखो डिसंबर कि अधी कि दिसंबर में भी है कुछ तीन-चार दिन और सब की सब इंपोर्टेंट हैं जैसे कि दिसम्बर के दिन नेशनल एग्रीकल्टर एजुकेशण डिया ना सिर्फ एजुकेशन डिन यह इन इइन यहva Alla genial ले जो के संदे है नेशनल एग्रीकल्टर एजुकेशन डिय नाचनल अ एग्रीकल्टर लेट्टर ऍटसा wesुप प्रए मिन्स्टर तो मोनाए जाता सबसे पहले President Doctor Rajendra Prasad जी थे और इसके साथ-सार यους ूनियरेन मिनिस्टर Off Agriculture भी थे agriculture के केंद्र मंत्री भी रह चुके थे सब से पहले तो फरस्ट到 Aoff yes योनियरमिनिस्टर आफ हही थे डॉक्टर राजिंदर स्वाज़ प्रसाद और 3 दसंबर को इनका होता है जनम दिन तो इनके जनम धिन को सेलिब्डरेट करने के लिए हम उस दिन बना लेते हैं नैश्ञनल एग्री कल्ट्छर एजूकेशन डेव फिर आ जब चार दिसंबर को आगवी चार दिसंबर को पते हैं बतायती साल में तीन लेकर एक तो मने पहले पढ scorम को स्हजο्रॉचवार पढलत शब्लस्थ provided टीन है टोटल एक अर्न आप्र में पर दिसम्बर यह भी बड़ा ंपोर्टेंट है इस पर भी लगा होए एंप पी चेहरी मोर्णट जाता को उसके बाद फिर आ चाओ दिसमबर हो फोर्टी की दिसंबर शोड़ा दिसंबर 24 दिसंबर को बनाते गई एनर्जी अनोल पार है नेशनल एनरजी लेशन दे नेशनल इनरजी लेशन दे नेसनल एनरजी 23 दिसम्बर ये नेशनल फार्मर्स डे कौन सा नेशनल फार्मर्स डे कि याद रखेगा किसानदिवस चिसक इंदी में अम लोग कहते हैं और है और ये किसान दिवस ये नेशनल फार्मर्सडे तीस दिसम्बर को ही क्यों मना कर दो यह आप लोगопрос कंट डे Знаете दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है नैशनल फार्मर्स ठीक है तो इसके लाब और भी बहुत सारे डेज अग्री कल्चर को ले करके लेकिन मैंने आपको कुछ कुछ चुनेंदा कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट बताएं जिन से कुई यूजरी क्वेशन्स आते रहते हैं ठीक तो इनको याद रखिएगा आप चलिए थैंक यू